सब बच्चों को नमस्कार। आज हम आपकी वर्कशीट नंबर साठ जो है क्लास नौवीं विज्ञान, जो कि आपको 25 दिसंबर 25 नवंबर को करनी है, डिस्कस कर रहे हैं। आज की वर्कशीट के अंदर हम पढ़ेंगे रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के बारे में। तो रदरफोर्ड की जो परमाणु मॉडल था, उससे पहले अगर हम बात करें तो जो प्रोटॉन है उनकी खोज ई गोल्डस्टीन नामक वैज्ञानिक ने कर ली थी। जे जे थॉम्सन ने इलेक्ट्रॉन की खोज की थी उससे पहले, जो कि यहाँ पे जो रदरफोर्ड है उन्होंने जो अपना एक्सपेरिमेंट किया वो ये जानना चाहते थे कि परमाणु में जो इलेक्ट्रॉन है उनकी क्या व्यवस्था है। उसके लिए उन्होंने अल्फ़ा कणों के एक पतली को एक सोने की पतली चादर से टकराया था और उसके माध्यम से दर्शाने की कोशिश की थी कि कितनी खाली जगह होती परमाणु में और इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाकर वर्तुलाकार मार्ग में चक्कर लगाते हैं। तो यही चीज़ उन्होंने अपने एक एक्सपेरिमेंट में करने के दिखाया गया है। यहाँ पे आप देखोगे कि अल्फ़ा कण को क्या स्रोत है, वो जाकर जो है इस सोने की पतली परत से टकराता है और टकराने का मतलब जब इसमें से अगर सीधा पास करेगा तो यहाँ पे जो है ये वृत्ताकार स्क्रीन है जिसके ऊपर जाके जब टकराएगा तो दिख जाएगा, और अगर कहीं पर भी वो थोड़ा बहुत अपने पथ से हटता है तो जहाँ पर भी टकराएगा वहाँ पर हमें नज़र आएगा। तो इसके आधार पे उन्होंने देखा कि अधिकतर अल्फ़ा कण जो सोने की पतली परत के आर पार सीधे निकल गए, कुछ कण छोटे कणों से विक्षेपित हुए और प्रत्येक बारह हज़ार में से एक जो है वापस आया। तो ये जो उन्होंने परिणाम या प्रेक्षण जो किया था उसके आधार पे उन्होंने कुछ बातें कही कि एक परमाणु में धनावेशित केंद्रक होता है जिसके नाभिकीय कहते हैं और परमाणु का लगभग संपूर्ण द्रव्यमान इसी नाभिकीय में होता है। दूसरी बात उन्होंने कही इलेक्ट्रॉन केंद्रक के चारों ओर वृत्ताकार पथ पे गति करता है। और तीसरी बात क्या कही कि नाभिकीय का आकार परमाणु की तुलना में बहुत ही छोटा होता है, लगभग दस की पावर पाँच गुना छोटा। लेकिन जो उन्होंने बात कही कि जितना भी भार है वो नाभिकीय में है और इलेक्ट्रॉन जो है उसके चक्कर लगा रहा है, तो अगर कोई चीज़ किसी के चक्कर लगा रही है तो वो उसमें से एनर्जी निकलती रहेगी और वो आके उसके नाभिक में समा जाना चाहिए, क्योंकि ऊर्जा का विकिरण होता रहेगा। तो इस हिसाब से जो है परमाणु स्थिर कैसे है या स्थायी कैसे है, तो इस चीज़ को वो नहीं समझा पाए। इस कारण से जो है ये एक रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल की सबसे बड़ी कमी थी। प्रश्न उत्तरों की बात करें तो जो रदरफोर्ड ने अल्फा कण की प्रक्रिया के प्रयोग में किस धातु का इस्तेमाल किया था, तो सोना कह सकते हैं, गोल्ड। और रदरफोर्ड द्वारा किए गए प्रयोग के परिणाम क्या थे, आप यहाँ से देख सकते हैं जो हमने पीछे अभी पढ़े थे। रदरफोर्ड द्वारा किए गए इस मॉडल के अनुसार परमाणु के नाभिक और वर्तुल मार्ग में कौन कौन से अवर परमाणु कण होते हैं, तो धनावेशित केंद्रक जिसको कि प्रोटॉन कहते हैं और वर्तुल मार्ग में इलेक्ट्रॉन है।
चौथा प्रश्न, रदरफोर्ड के परमाणु मॉडल के मुख्य लक्षण जो अभी हमने बात की थी कि धनावेशित केंद्रक है, इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है और नाभिक का आकार परमाणु की तुलना में छोटा है। पांचवा, प्रोटॉन की खोज ई गोल्डस्टीन ने करी थी और अल्फा कण हीलियम के धनावेशित आयन होते हैं। तो ये आपकी वर्कशीट पूरी होती है। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आई होगी। देखने के लिए धन्यवाद।